नमस्कार यूट्यूब फैमिली, आज हम आपको बताएँगे कटहल का अचार कैसे बनाते हैं। तो मेरा दो किलो का कटहल है, इसको मैंने छोटे छोटे पीस में काट लिया है और काट करके इसको धुल के हल्का सा बॉईल करके धूप में सुखा लिया है। बॉयल वाला वीडियो नहीं आया है। अब ये मसाले हैं जिनको हम तैयार करेंगे। अजवाइन है और ये राई है, वो सरसों है पीली वाली, ये राई है, ये जीरा है, ये सौंफ है और ये धनिया है। कलौंजी जो कि हमें पीसनी नहीं है तो वो अभी हम साइड में रखे हुए हैं, आपको दिखाएँगे। ये कलौंजी है, ये पीसना नहीं है और हींग इसमें डालेंगे जो अभी डिब्बी निकालनी है। ये कढ़ाई गरम करके रख दिया है हमने। इसमें मैंने जीरा डाला है सबसे पहले। सारे मसाले इसमें डालते जाएँगे और बहुत हल्का सा भूनेंगे, इतना भूनेंगे कि मुट्ठी हम उसको छू सके मतलब गरम, इतना गरम करेंगे उसको। ज़्यादा भूनना नहीं है, ज़्यादा भूनने से कड़वाहट आने लगती है मसालों में। ये सारे मसाले मैंने एक ही में मिक्स करके डाल दिए हैं। अभी धीरे धीरे चलाते जाएँगे। राई ऑप्शनल है, आप राई नहीं डालना चाहते हैं मत डालिए। पीली सरसों हमने डाली है, मेरे पास पीली थी, आप काली सरसों भी डाल सकते हैं। इस ये हम धीरे धीरे करके भून रहे हैं। देखिए मसाले का हल्का, ये इसको हम छू सकते हैं, इतना गर्म हो गया है। तो अब इसको हम नीचे उतार के ठंडा करेंगे। और ये हमने आम घिस करके रखा हुआ है जो कि कटहल में डालेंगे। कद्दूकस किया हुआ आम है। तो दो किलो कटहल में आधा किलो आम मान के चलिए, तभी खट्टा होगा। और ये हमने जार में डाल लिया है मसाला अपनी क्वांटिटी के अनुसार इसको पीस लिया है। दरदरा ही पीसना है, ज़्यादा महीन नहीं पीसना है। अब हम चलिए अचार कैसे मिलाते हैं इसमें वो आपको दिखाते हैं। ये कटहल एक तसले में मैंने ले लिया है, नीचे बैठ के बना रही हूँ। इसमें पहले मसाला डाला है पिसा हुआ। अब ये लाल मिर्च है जो हम इसमें डालेंगे। तीखा आप अपने अनुसार कर सकते हैं, जितना तीखा आप खाएं। ये हल्दी है, हल्दी पीला होने के लिए ये हल्दी डाल रहे हैं। जब हम इसमें गरम करके तेल डालेंगे तो हमारा हल्दी ये सारा पक जाएगा। और ये कश्मीरी मिर्च है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। तो ये कश्मीरी मिर्च हमने डाली है। अब ये हम इसमें आम डाल देंगे। घिसा हुआ जो आम कद्दूकस किया रखा था वो आम हमने इसमें डाल दिया है। आम नहीं डालेंगे तो कटहल का स्वाद का कोई मतलब नहीं है, अगर जब तक खट्टा नहीं होगा। तो चाहे तो आप काट के भी आम डाल सकते हैं, लेकिन हम हमेशा घिस के ही आम डालते हैं, उसे टेस्ट बहुत अच्छा आता है।
ये आम डालने के बाद अब वो विनेगर की शीशी रखी हुई है, आपको दिख रही होगी। थोड़ा सा इसमें हम विनेगर डालेंगे, नमक डालेंगे। नमक डाला है। नमक थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि जब अचार पकता है ना धूप में रखने पे, ये विनेगर मैंने इतना लिया हुआ है, दो चम्मच के करीब है। ये विनेगर डालेंगे। विनेगर से अचार ख़राब नहीं होता है, आप हमेशा ये चीज़ ध्यान रखिए। ये कलौंजी डाली है मैंने। खड़ी कलौंजी आपको डालनी है, पीस के नहीं डालनी है। पीस के अचार कड़वा होने लगता है, वो फिर टेस्ट नहीं आता है। ठीक है, अब इसमें हमने जो तेल गरम करके ठंडा किया हुआ है वो हम डालेंगे, वो आप देखिएगा। सारा मसाला मैंने डाल लिया है। अब ये कढ़ाई में तेल गरम करके ठंडा हुआ है, वो डाल रहे हैं। इतना भी ठंडा नहीं है, थोड़ा इतना डालिए कि हल्दी पक जाए। ठीक है, ऐसे करके डालेंगे तो आपका अचार कभी ख़राब नहीं होगा। कच्चा तेल कभी नहीं डालते हैं हम। कच्चा तेल डालने से फफूंदी लगने का डर रहता है। आप इसको भले ही धूप में नहीं रखेंगे, फिर भी आपका अचार पूरा साल, दो साल, जितना साल आप रखना चाहें चल जाएगा। अब धीरे धीरे आप इस, इसको मिक्स करते जाइए और जो आप खटाई है उसको भी मिक्स करते जाइए, पूरे कटहल में मिक्स हो जाए। मुँह में पानी आ रहा होगा देख करके। हाँ बिल्कुल आप अपने घर में बनाइए। अगर आपने मेरे चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी रेसिपी बनाएंगे तो आपके पे नोटिफिकेशन आता रहेगा। ये देखिए धीरे धीरे मसाला सारा मिल रहा है। थोड़ा मेहनत तो लगती है कटहल का अचार बनाने में, क्योंकि मैं अकेले ही वीडियो बनाती हूँ, इसलिए कोई कोई क्लिप मिस हो जाती है। जैसे इसको मुझे भाप में पकाना था, वो क्लिप मैं नहीं बना पाई या शायद ना बन पाई हो, कहीं मिस हो गई हो। देखिए अब ये हमारा अचार मिक्स होके तैयार है। इसमें मतलब भर का तेल आपको दिख रहा होगा। अब इसको हम डब्बे में भर देंगे। ये मेरा पहले का डब्बा है, दो साल से मैं इसी डब्बे में अचार रखती हूँ। अचार के डब्बे में आप अचार रखेंगे ना तो वो कभी ख़राब नहीं होगा। देखिए दो किलो का डब्बा है, वो उससे पूरा भर जाएगा ये। धीरे धीरे करके इसमें अब हम डालते जाएंगे अचार को। ये देखिए, इसको आप धूप में रख देंगे। ऊपर से कपड़ा बांधना है, ढक्कन नहीं बंद करना है। ढक्कन बंद करेंगे तो प, जो पसीजा अंदर पसीजेगा ना तो वो पानी जब अचार में जाएगा तभी ख़राब होता है। आप लोग कहते हैं फफूंदी लग गई, अचार मेरा ख़राब हो गया, तो उसी वजह से वो ख़राब होता है जो फफूंदी लगती है। वो पसीजने से जो पानी आता है ढक्कन बंद करने से, उसी से अचार ख़राब होता है। विनेगर आप डाल देंगे, अचार बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। आप दो साल तक, तीन साल तक चलाइए, लेकिन दो साल का टेस्ट नहीं अच्छा रहता है अचार का। जितना ताज़ा अचार का अच्छा लगता है, इसलिए साल भर ही लगभग सभी लोग चलाते हैं। ये देखिए, डब्बे में भर के अचार तैयार है। पूरी रेसिपी ज़रूर देखिएगा, स्किप मत करिएगा और आपको तभी समझ में आएगी कि मैंने इसको कैसे बनाया है। देखिए कितना सुंदर लग रहा है इसका कलर देखने से। दो किलो में पूरा डब्बा भर गया है। अभी इसको हम थोड़ा सा तेल और डालेंगे ऊपर से और कपड़ा बांध के धूप में रख देंगे। आप भी ज़रूर बनाइए, हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। ऐसे हिला देंगे तो पूरा अपना उसी में सही हो जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कटहल का अचार बहुत कम लोग बनाते हैं, आम का ज़्यादा बनाते हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। धन्यवाद देखने के लिए।